हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? तो एग्ज़ाम सबसे पहले BCom ऑनर्स सेमेस्टर फाइव का आने वाला है, यानी बहुत जल्दी जल्दी आ रहे हैं। और financial management के तो इतने सारे पेपर हो गए ना, sol सेमेस्टर पाँच वालों के पेपर होंगे, रेगुलर और sol का तो सेम ही रहना है, फिर आपका प्रोग्राम के भी एफएम का पेपर होना है, फिर sol का पेपर होना है, फिर एनसी वेब का होना है, फिर सेमेस्टर थ्री का होना है, तो बहुत सारे पेपर होने वाले हैं financial management का। हर बच्चे का, अब मैं अगर बात करूँ तो जो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे का कन्फ्यूज़न मैं देख पा रहा हूँ ना, जिन बच्चों ने अभी तक स्टडी स्टार्ट नहीं किया, तो उनका कहना है कि सर हम स्टार्ट कैसे करें। तो मैंने एक थोड़ा सा सोचा कि मैं बच्चों को अब ये भी बता दूँ कि किस चैप्टर में से क्या टॉपिक पढ़ना है आपको, ठीक है। तो मैं सिर्फ और सिर्फ पहले यूनिट थ्री, जो कि मैं हर बार बोलता हूँ कि आपको ये पढ़ना चाहिए, तो मैं यूनिट थ्री की बात कर रहा हूँ। दैट इज आपका इसके अंदर कॉस्ट, वैसे इसका नाम अगर मैं लिखूं तो इसका नाम है cost of capital and financial decision and financing decision, ठीक है, एंड फाइनेंसिंग डिसीजन कर देते हैं इसको। तो ये चैप्टर का पूरे यूनिट का नाम है। अब सर इस यूनिट में से क्या टॉपिक पढ़ना चाहिए, तो एक एक करके करते हैं। सबसे पहला चैप्टर है हमारा सर लीवरेज का, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहला चैप्टर है सर लीवरेज का, और <clears throat> लीवरेज में से क्या टॉपिक पहले पढ़ना है, नहीं पढ़ना है। अब बच्चे कंफ्यूज है कि सर इतनी सारी क्लासेस, ऐसे क्लासेस कैसे लेंगे हम, हम कर पाएंगे। बहुत बच्चों को मैंने देखा है कि बोल रहे हैं सर क्विट, सर एफएम हो जाएगा इजीली, लेकिन आप मेरे बताए हुए पैटर्न पे चलिए, बहुत इजीली हो जाएगा। अब देखिए, अगर मैं बात करता हूँ लीवरेज, लीवरेज में आपको सिर्फ दो ही टॉपिक पढ़ने हैं। एक पढ़ना है आपको D O L, degree of operating leverage, एक D O F L, degree of financial leverage, एक डी सी एल। इस बेसिस पे क्वेश्चंस आएगा, या दूसरा क्वेश्चन आ सकता है परसेंटेज बेसिस पे। परसेंटेज बेसिस के अंदर क्या रहता है सर, जैसे कि हमारे के ईपीएस में परसेंटेज चेंज होगा तो सेल्स पे क्या इंपैक्ट आएगा, या सेल्स में चेंज हो तो ईबीआईटी, ईपीएस, इन्हीं के ऊपर परसेंटेज के बेसिस पे रहते हैं। तो सिर्फ दो टॉपिक करने हैं। इसके अंदर ध्यान रखिएगा, इसमें दो पैटर्न बन जाते हैं। एक जब हमारा सिंगल ईयर का डेटा होता है और एक जब हमारे टू ईयर के डेटा होते हैं, जब हम चेंज वाला लेते हैं, ठीक है ना। तो दोनों के फॉर्मूले मैंने कराए हुए हैं। तो इस चैप्टर को पढ़ने का क्या तरीका है, सबसे पहले आप जै, जैसे कि कई बार बुक में क्या होता है, एक क्वेश्चन इसका आ गया, फिर इस पैटर्न का आ गया, फिर इस पैटर्न का, इस पैटर्न, तो उससे हमारा थोड़ा रिदम खराब हो जाता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा पहले सिर्फ जब लीवरेज करें तो इसी पैटर्न के सारे क्वेश्चंस कर लें, चाहे बुक हो चाहे टेन ईयर हो। मैं तो कहूँगा बुक और टेन ईयर के दोनों क्वेश्चन प्रैक्टिस करें। मैंने वीडियो में भी ऐसे ही कराया है, सबसे पहले मैंने इसके करवा दिए हैं आपको, ठीक है। लेकिन कई कई बीच में मैंने दूसरे पैटर्न पे भी मैं आ, करा है मैंने, क्योंकि क्वेश्चन की डिमांड था तो उसके अकॉर्डिंग करना पड़ा। तो सबसे पहले आपको ये सारे पैटर्न के क्वेश्चंस कर लेने हैं। जैसे ये खत्म होगा उसके बाद इस पैटर्न के क्वेश्चंस करने हैं। तो आप इस चैप्टर को दो सेगमेंट में डिवाइड कर दीजिए, एक इस पैटर्न वाले सारे क्वेश्चंस करेंगे, फिर ये जो सबसे मुश्किल क्वेश्चन होगा इसका, इस पैटर्न का, इस पैटर्न का, उसको प्रॉपर तरीके से सॉल्व करिए और रिमाइंड रखिए और फॉर्मूला लिख के रखिए। ये था हमारा पहला चैप्टर दैट इज लीवरेज। इसके अंदर कितने चैप्टर है मैं सभी की बात करूँगा। अगला चैप्टर इसके अंदर आ जाता है हमारा दैट इज हमारा EBIT and EPS। मैं टॉपिक भी बता रहा हूं आपको ताकि हेल्प मिले। मैं सिर्फ इसी यूनिट की बात करूंगा। 20 नंबर का ये यूनिट है। हालांकि देखा जाए तो ये यूनिट आपका 20% वेटेज है। जितने भी मार्क्स होंगे ना आपके पेपर, अगर 75 का मार्क्स का आया तो उसमें से 20% का होगा। तो मैं मोटा मोटी मान के चलूं अगर 75 का पेपर आया तो ये सर पिछहत्तर पंद्रह नंबर का पूरा यूनिट होने वाला है। अगर आपका 90 का पेपर आया तो ये 18 नंबर का होने वाला है, ये यूनिट पूरा, ठीक है। जिसमें से लीवरेज एक एग्जामिनर का फेवरेट है। इसमें से क्वेश्चंस लगभग लगभग मैंने कई बार देखा है कि पूछा ही पूछा गया है, ठीक है। इसके बाद अगला यूनिट आता है EBIT EPS। इसके अंदर दो ही टॉपिक्स करने हैं आपको। चैप्टर का नाम बहुत एक दिन का चैप्टर है सर। इसके अंदर क्या करना है, सबसे पहले आपने ईपीएस निकालना सीखना है। और हालांकि ईपीएस निकालना मैंने पिछले चैप्टर में ही बता दिया है कि कैसे निकालेंगे। ईपीएस निकालना है और इस टाइप के 2 से 3 सवाल, ज्यादा सवाल नहीं करने की आवश्यकता है आपको, सिर्फ 2 से 3 सवाल करने हैं ईपीएस वाले। दूसरा जो मेन है आपका indifference point, indifference point, indifference point point दूसरा जो है दैट इज इंडिफरेंस पॉइंट। तो इंडिफरेंस पॉइंट में से क्वेश्चंस बनने के ज्यादा चांसेस है, ये कर लें आप। इसके आप कम से कम तो 5 सवाल जरूर प्रैक्टिस करें, 5 क्वेश्चन, ठीक है। इसके 3 कर लीजिए, इसके 5 सवाल प्रैक्टिस कर लीजिए। एक सवाल कर लीजिए आप किसका, financial break even point, break even point. मैं अभी पढ़ा नहीं रहा, मैं सिर्फ टॉपिक बता रहा हूं।
ठीक है, जैसे इंडिफरेंस पॉइंट में ईबीआईटी निकालते हैं, फाइनेंशियल ब्रेक इवन पॉइंट में प्रेफरेंशियल डिविडेंड। हाँ, ध्यान रखिएगा टेन ईयर के अंदर कुछ अभी एरर है कुछ एक क्वेश्चंस में, तो टेन ईयर के सॉल्यूशन से और मेरे वीडियो को जब आप देखेंगे तो कई बार आपको हो सकता है कॉन्ट्राडिक्ट हो, सर ने ये बताया था यहाँ ये है, तो मेरी वीडियो के अकॉर्डिंगली आप टेन ईयर के सा-, सारे के सारे सॉल्यूशन करिएगा, इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। तो ये टॉपिक है, तो देखिए कितने आसानी से हो जाएगा। ईपीएस के चार, तीन चार क्वेश्चंस निकाल लिए, उसके बाद इंडिफरेंस पॉइंट के पांच सवाल कर लिए, और ये, और इन सवाल को करने में यकीन मानना मुश्किल से दो घंटे लगेंगे, चैप्टर खत्म हो जाएगा ये। लेकिन स्ट्रेटेजी वाइज हमारे माइंड में कई बार ऐसा चल रहा था कि सर ईबीआईटी है, ईपीएस है, ये चैप्टर है, चैप्टर लेके मत चलो, टॉपिक्स भी मैंने उसके अंदर डिफाइन कर दिया है। तो देखो मैं तो आपके लिए मैं यही चाह रहा हूँ कि जितना ईजी से ईजी हो जाए और आपका पेपर कैरी फॉरवर्ड ना हो किसी भी बच्चे का, और अच्छे से अच्छे तरीके से पास हो जाओ, ठीक है ना। इसके बाद अगले पॉइंट पे चलते हैं। तीसरा के बाद जो हमारा चैप्टर करना है हमें, that is cost of capital. बहुत सारे एक्स्ट्रा टॉपिक भी हैं, लेकिन मैं उन टॉपिक्स को थोड़ा सा बोलूंगा अवॉइड करने को जो एग्जाम में आता है। अभी तो हमें एग्जाम वाले टॉपिक ही करने ना। सबसे पहले इसके अंदर कुछ हमारे परसेंटेज यानी कह लो कॉस्ट निकालना सीखना होता है, दैट इज आपका के ई, के डी और तीसरा के पी। अगर के डी निकाल लिया तो आप के एल भी निकाल लेंगे, के एल दैट इज आपका कॉस्ट ऑफ लोन, बात एक ही है। पहले आपने ये खत्म करना है। सर इसको खत्म करने में कितना टाइम लगना है, आप इसमें वन डे लगा दीजिए बेशक, वन डे, और इससे रिलेटेड सारे छोटे-छोटे क्वेश्चंस कर लीजिए आप। केई के चार से पांच सवाल करिए, केडी के चार से पांच सवाल करिए, रिडीमेबल, इरिडीमेबल, केई में भी आपका विद ग्रोथ, आपका dividend paid, dividend will pay, सारे सवाल इस टाइप के कर लीजिए, वन डे दीजिए इसको। नेक्स्ट इसके अंदर टॉपिक है आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल। सर ये तो चैप्टर का नाम ही है, वही फाइंड करना है जिस-, जिसको हम डब्ल्यू ए सी सी भी नाम से जानते हैं और इसी को हम के ओ के भी नाम से जानते हैं, ठीक है। ये फाइंड करना है। इसके अंदर दो ही टॉपिक्स बनते हैं सर, एक बनता है हमारा दैट इज बुक वैल्यू के हिसाब से और एक बनता है हमारा मार्केट वैल्यू के हिसाब से। एक तो इस पैटर्न के क्वेश्चंस है कि एक ही क्वेश्चंस को दे दिया, उसको बुक वैल्यू के हिसाब से भी करके दिखाओ और मार्केट वैल्यू। सेकंड पैटर्न जो हमारा बनता है दैट इज हमारा कोई भी न्यू फंड, यानी कहेंगे कि पहले हमारा ये फंड है और हम प्लान कर रहे हैं कि ये एडिशनल फंड करें और उसकी वजह से हमारे शेयर्स के मार्केट प्राइस पे फर्क पड़ेगा उसके बेसिस पे। तो ये टॉपिक कॉस्ट ऑफ कैपिटल का है। इसके अंदर आप प्लीज दो दिन जरूर दें, टू डेज दे सकते हैं आप अच्छे से अगर करना है। और ये चैप्टर जरूर पूछा जाता है और कई बार पंद्रह नंबर का सवाल आता है, सीधा डायरेक्ट एक ही क्वेश्चन दे दिया। तो देखिए आपके टॉपिक्स मैंने अगर बताया तो टॉपिक्स जो है financial management में सबसे पहले आपने लीवरेज करना है। लीवरेज में एक डीओएल वाले और एक इस वाले टॉपिक को अलग कर लीजिए। आगे क्या करना है आपको इस तरीके से अलग करके चलना है, ठीक है। अब इसके बाद हम बात करते हैं अगले चैप्टर की। तो नेक्स्ट चैप्टर हमारा है that is a value of firm.
इसको हम थ्योरी ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर के नाम से भी जानते हैं, इसके ना नाम है अलग-अलग, तो कंफ्यूज नहीं होना इसमें। इसमें दो ही टॉपिक हैं और दो टॉपिक कौन से हैं, एक अप्रोचेस है, और सर अप्रोच के अंदर जो मेनली प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, number one net income approach, net income approach NI approach भी बोलते हैं इसे, मैं शॉर्ट फॉर्म में भी और फुल फॉर्म भी बोल रहा हूं, आप लिख लीजिएगा। और दूसरा होता है नेट ऑपरेटिंग इनकम अप्रोच, और तीसरा ट्रेडिशनल जो बहुत कम आता है। लाइव क्लास के अंदर जो पेड, जो बच्चे पढ़ रहे थे एप्लीकेशन पे, उसके अंदर तो हमने बहुत डिटेल में करा था, हर चीज को डिस्कस किया हुआ है। और तीसरा हमारा आता है एक वैल्यू ऑफ फर्म, इसके अंदर हालाँकि वैल्यू ऑफ फर्म हर किसी में भी निकालना है, वैल्यू ऑफ फर्म इसके अंदर आपने एमएम अप्रोच फॉलो करना होता है। जो प्रोबेबिलिटी होता है एग्जाम में आने के, हालाँकि सारे ही आते हैं, लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है इस बार ये आ सकता है, लेकिन इसका मतलब ये मत समझना ये नहीं आता, पिछली बार आया हुआ है ये। तो इन दोनों टॉपिक में से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपके। तो ये चैप्टर भी आपके क्या हो गए डिवाइड। सर कितना टाइम लेना है, ये वाले ये फॉर्मूला इसके अंदर थोड़ा सा ध्यान देना होगा। तो अगर हम ये जो चार चैप्टर हमने यहाँ पे लिखे हैं, चारों चैप्टर में फॉर्मूला यूज होता है, तो फॉर्मूले को पेजेस पे लिख लीजिए। लिखने के बाद हो सके तो आप उसको रिमाइंड करने से, याद करने से बेहतर है उससे रिलेटेड पांच-पांच क्वेश्चन कर लीजिए, आपका ऑटोमेटिकली ये डन हो जाता है। ठीक है, तो ये हमारा है क्या sir, value of firm. Value of firm के अंदर ये सारा का सारा हमारा प्रोसीजर है। तो यूनिट नंबर थ्री की बात करें तो हमारा यही यूनिट नंबर थ्री है, जिसमें कितने चैप्टर हैं सर, चार चैप्टर हैं, leverage, EBIT, value of firm और एक हमारा कॉस्ट ऑफ कैपिटल। इसके साथ सर थ्योरी, इसमें देखो थ्योरी कैसे बनेगा, हमारा क्वेश्चन नंबर जो भी आए व्हाटएवर, मैं क्वेश्चन नंबर प्रेडिक्ट नहीं कर रहा अभी, जैसे क्वेश्चन नंबर वन आ गया, ठीक है, इसका ए पार्ट हो गया और बी पार्ट हो गया, इसमें हो सकता है प्रैक्टिकल हो, इसमें हो सकता है थ्योरी हो। प्रैक्टिकल में मे बी पॉसिबल है कॉस्ट ऑफ कैपिटल दे दिया, और थ्योरी में हो सकता है एनआई अप्रोच को बोला लिखने को इसने, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर टू ऐसा पॉसिबल है कि ए पार्ट में भी लीवरेज दे दिया और बी पार्ट में आपसे दे दिया कॉस्ट ऑफ कैपिटल का थ्योरी, तो वो मिक्स होके हो सकता है। अगर आप किसी भी चैप्टर को छोड़ के जाते हैं ना, तो फिर देखो वहाँ प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है, आप फिर पाँच से दस नंबर, पाँच नंबर तो पूरे आपके चांस है लूज कर देंगे। तो मेरे हिसाब से इतना ज़्यादा लेंदी नहीं है, इसके अंदर आपको एक दिन में हो जाएगा ये। अगर मैं फ्रेंकली बोलूँ तो चार से पाँच घंटा लगाएँगे तो बोलेंगे यार इस चैप्टर में तो कुछ था ही नहीं, जस्ट एक नॉलेज है और वो हमें पहले से आता है। तो एक दिन इसमें लगा दीजिए आप, वन डे क्या ये दो घंटे में चैप्टर खत्म हो जाएगा, और दो दिन इसमें, दो से तीन दिन इसमें, चार से पाँच दिन आप लगा सकते हैं इसके अंदर, और डेली बेसिस पे करिए। अगर इसी टाइप का मैं वीडियो बनाऊं आपके लिए टॉपिक वाइज तो कमेंट में भी लिखिएगा, और ये लाइव वाले जो पेड वाले कोर्स है उसके अंदर तो मैं डाल दूँगा, बाकी मैं यूट्यूब पे भी डाल ही रहा हूँ, तो आप कमेंट में लिख दीजिएगा अगर इसी टाइप का लगता है कि आपको वीडियो हेल्पफुल हो रही है। क्योंकि देखो क्या जरूरत है आपकी, मुझसे बेहतर आप समझते हो कि आपकी नीड्स क्या है। मैं तो एक अजम्पशन और अंदाजा और बच्चों के डाउट के हिसाब से वीडियो में बना सकता हूँ। बाकी क्या नीड्स है आपकी, सर ऐसा कुछ होना तो मजा आ जाए, कुछ ऐसा टॉपिक्स पता चल जाए तो एग्जाम में मजा आ जाए। तो आप जब कमेंट में लिखेंगे, कमेंट का मैं रिप्लाई भले ही मैं लेट करूँ, लेकिन मैं कमेंट पढ़ता जरूर हूँ और उसकी के हिसाब से मैं ये वीडियो लेके आया हूँ। तो मैंने यूनिट नंबर थ्री बनाया है, ऐसे आप बोलोगे तो मैं यूनिट नंबर आपका फोर का भी बता दूँगा कि क्या-क्या टॉपिक्स रहने हैं, यूनिट नंबर फाइव के भी चैप्टर वाइज टॉपिक, ताकि आप पढ़ो तो पढ़ते टाइम पे आपका बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि सर लीवरेज करना है तो लीवरेज में एक तीनों फॉर्मूला DUL, DFL, DCL और परसेंटेज बेसिस पे निकालो, चैप्टर खत्म। अगर ईबीआईटी ईपीएस करना है तो ईपीएस निकालो, इंडिफरेंस पॉइंट निकालो, चैप्टर खत्म। कॉस्ट ऑफ कैपिटल निकालना है तो पहले कॉस्ट निकाल लो, केई, केपी, केडी और आपका डब्ल्यूएसीसी निकालो, चैप्टर खत्म। वैल्यू ऑफ फर्म निकालना है तो एनआई अप्रोच, एनओआई अप्रोच और आपका value of firm MM approach से निकालिए, चैप्टर खत्म। इस हिसाब से आप टॉपिक बना के चलेंगे तो चैप्टर मेरे हिसाब से आपको बड़ा नहीं लगेगा और बहुत इजीली होगा, ठीक है ना। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। बहुत आप आ, मैं देख रहा हूं कि चैनल के ऊपर बहुत सारे बच्चे जो हैं अभी जो है एंगेज हैं, बहुत अच्छी बात है। पर इसमें एक कमी लगती है मुझे कि फिफ्टी परसेंट बच्चे, फिफ्टी परसेंट बच्चे जो हैं सब्सक्राइब नहीं करते चैनल को। तो आप सब्सक्राइब कर दीजिए, अब पहले नहीं किया था तो अब कर सकते हैं सब्सक्राइब। और काफी बच्चों का डिमांड ये भी है कि सर इंटरनल असाइनमेंट, देखो जो चीजें मैं पढ़ा रहा था मैंने इंस्टेंट डाल दिया है और जो जितना मैक्सिमम हो सका, क्योंकि मैं गलत इंफॉर्मेशन नहीं दे सकता आपको। डेट एडमिट कार्ड आ गया है, डेट शीट भी आ चुकी है, सब कुछ आ चुका है, अब पढ़ लो। अब नहीं पढ़ोगे तो दोबारा आपको कभी मौका नहीं मिलेगा। और जब एक सब्जेक्ट को हम दोबारा पढ़ते हैं ना तो मजा नहीं आता। मैं अपने मन की बात कर रहा हूँ, hundred and one percent senior junior जिस मर्जी से पूछना है पूछ लीजिएगा। एक सब्जेक्ट को जब जैसे अभी जितनी मेहनत करोगे ना आप एफएम के अंदर उतनी नहीं करोगे। कई बच्चों ने आप में से जो वीडियो देख रहे होंगे अपने किसी न किसी सब्जेक्ट में इंप्रूवमेंट भरा होगा। पहली बार जो आपने ताकत, जो पहली बार आपने उसके अंदर इंटरेस्ट दिखा के उस सब्जेक्ट को पढ़ा होगा, दूसरी बार कभी भी नहीं पढ़ा होगा। ये फैक्ट है और इस बात को मान लीजिए। तो इसी बार जी तोड़ मेहनत करके जान लगा दीजिए, लास्ट के जो भी एक आध महीने बीस दिन पच्चीस दिन बचा है लगा दीजिए इसके अंदर, निकाल के खत्म करिए। अगले सेमेस्टर में हम स्टार्टिंग से फिर देख लेंगे। Thank you so much. इसी तरीके के वीडियो आए तो बताते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और क्या-क्या बोलते हैं वो सब कर सकते हैं, ठीक है। Thank you so much.